आज मैं आपको एक ऐसी टेक्निक के बारे में बताने जा रही हूँ जो हमेशा वर्क करती है। बहुत सारे लोगों को इससे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। ये बहुत इंस्टेंटली काम करती है और कभी-कभी तो 24 घंटे भी नहीं लेती है, उससे ही पहले विश पूरी हो जाती है। और इस टेक्निक को करने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, बस ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट लगते हैं। कोई भी विश हो आप उसे मैनिफेस्ट कर सकते हैं, आपकी ड्रीम जॉब हो, मनी हो, लव हो या और कोई डिज़ायर, कहीं भी आप इस टेक्निक को यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपकी बात बहुत ही इफ़ेक्टिवली लोगों के ऊपर असर करेगी और आपकी कोई भी विश बहुत जल्दी पूरी होगी। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपनी विश का नाम लेना है, जो भी आपकी विश है, कोई पर्सनल रिलेशन का इश्यू हो या कोई ड्रीम डिज़ायर हो, कुछ भी हो सकती है। लेकिन जो बात ध्यान रखनी है वो ये है, आपको अपनी विश का नाम लेना है। एग्जाम्पल के लिए अगर किसी पर्सन को आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं तो उस पर्सन का नाम लेना है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई गर्ल है और उसको अ, कोई बॉय स्पेसिफिक मैनिफेस्ट करना है तो उसका नाम ले सकती है, फॉर एग्जांपल राहुल। किसी कॉलेज में अगर एडमिशन लेना चाहते हो, कोई आपका ड्रीम कॉलेज है या ड्रीम यूनिवर्सिटी है, कोई अगर फॉर सपोज़ हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहता है तो उसका नाम लेना है हार्वर्ड। या जॉब के लिए किसी कंपनी का नाम, अगर किसी को ये डिज़ायर है, कोई गूगल में जॉब करना चाहता है या कोई भी उसकी ड्रीम जॉब कंपनी हो सकती है, उसका नाम लेना है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई। सबसे पहले जो आपकी डिज़ायर है उसका जस्ट नाम लेना है एक वर्ड में, कोई लाइन या जैसे कि कोई एफर्मेशन लिखते हैं उस तरह से नहीं बोलना है, जस्ट एक वर्ड बोलना है। जो भी आपका गोल है उसका नाम लेना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आपको रेड मार्कर लेना है। आपको अपने राइट फुट के तलवे पर उस रेड मार्कर से उस चीज़ का नाम लेना है जो आपकी विश है, जो आपका गोल है। तो आपको क्या करना क्या है, रेड मार्कर लेना है और राइट फुट में पैर के नीचे की तरफ, तलवे की तरफ उस चीज़ का नाम लिखना है। और जब भी आप ये स्पेल करें आंख बंद करके करें, क्योंकि ऐसा करने से आप अपनी विश पर फुल फोकस कर पाएंगे और जितना अच्छा फोकस होगा आपकी विश उतनी जल्दी पूरी होगी। उसके बाद आपको करना क्या है, नाम लिखने के बाद आपको अपने पैरों पर खड़े हो जाना है और अपनी इंटेंशन को विजुअलाइज करना है जैसे कि वो आपको मिल गई है। तो पूरा स्टेप एक बार फिर से यहाँ तक रिपीट कर देती हूँ। सबसे पहले आपको अपना गोल का नाम सोचकर गोल का नाम लेना है। उसके बाद रेड मार्कर लेकर अपने राइट फुट के तलवे पर उस चीज़ का नाम लिख देना है और उसके बाद आंखें क्लोज करके फुल फोकस अपनी विश के ऊपर करना है। फिर खड़े हो जाना है और अपनी इंटेंशन को विजुअलाइज करना है जैसे कि वो रियलिटी में आपको मिल गई है। मान लीजिए जॉब का अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो आपको खड़े होकर ऐसे फील करना है जैसे आपको जो जॉब आप चाहते थे वो आपको एक्चुअल में मिल गई है।
अब लास्ट स्टेप में आपको क्या करना है, अपने पैर को पाँच बार ज़मीन पर टैप करना है, ज़मीन पर धीरे धीरे मारना है, फुल फेथ और फुल पॉजिटिविटी के साथ। फोर्स नहीं लगानी है, ज़्यादा ज़ोर से पैर ज़मीन पर नहीं मारना है, बस हल्का हल्का पाँच बार टैप करना है, जैसे कि बहुत बिना आहट के कोई ज़मीन पर पैर रखता है उस तरह से पाँच बार। करना कैसे है, एक बार आपको अपनी विश का नाम लेना है, मान लीजिए जॉब, उसके बाद आपको अपना पैर टैप करना है ज़मीन पर, फिर आपको मैनिफेस्ट करना है जॉब, फिर से आपको जॉब बोलना है, फिर टैप करना है दूसरी बार, तीसरी बार फिर से जॉब बोलना है, फिर टैप करना है, फिर जॉब बोलना है, फिर टैप करना है, फिर जॉब बोलना है, फिर टैप करना है। तो ऐसे जो भी आपकी इंटेंशन है, जो भी विश है एक्स वाई जेड, उसका नाम लेकर पाँच बार नाम लेना है और हर बार नाम लेने के बाद ज़मीन पर टैप करना है। बस एक ही बार, मतलब जस्ट एक दिन आपको इस टेक्निक को करना है एंड that's all. उसके बाद जो लिखा हुआ है उसको रब नहीं करना है, उसको नेचुरली मिट जाने दें, नेचुरली रब हो जाने दें। आपको सोप से या पानी से उसको वॉश नहीं करना है, उसको अपने आप ही नेचुरली वैनिश होने दें। जब आप इस टेक्निक को करेंगे तो आप इसके रिज़ल्ट देखकर खुद हैरान रह जाएंगे कि ये कितना इफ़ेक्टिवली वर्क करता है। तो ये टेक्निक आप ट्राई कीजिए और फिर देखिए आपकी लाइफ में कैसे मैजिक होना स्टार्ट होता है। जय श्री कृष्णा।